Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो my dear friends, आज आपके साथ फिर से जुड़ चुके हैं हमारी 5 मिनट सीरीज के अंदर और टॉपिक जो आपके साथ डिस्कस करना है वो जुड़ा है UGC NET Paper 1 people and environment से, क्लाइमेट चेंज से जुड़ा टॉपिक है। टॉपिक का नाम है जी climate change performance index CCPI 2021, हाल ही में रिलीज हुआ है। इसके बारे में आपके साथ आज डिस्कशन हम करने वाले हैं, तो आइए अपने डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो my dear friends, आगे बढ़ने से पहले एक बार जल्दी से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में भी बता देते हैं। तो Paper 1 जो कि जनरल पेपर है उसके लिए हमारे पास है मिनी कॉम्बो पैक और complete course. Paper 2 commerce और मैनेजमेंट के लिए हमारे पास है free unit snapshot notes, unit wise explain past papers, practical units का कोर्स, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीरीज और पेपर 2 का कंप्लीट कोर्स। Paper 1 और पेपर 2 दोनों का कोर्स आप एक साथ भी परचेज कर सकते हैं एट अ डिस्काउंटेड प्राइस। तो my dear friends, अगर बात करें climate change performance index की, तो सबसे पहला सवाल तो आता है सर ये इंडेक्स किसने इशू किया? ये इंडेक्स हमारा तीन ऑर्गेनाइजेशंस ने मिलकर इशू किया। कौन कौन सी? New climate institute, German watch और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क कैन। इन तीनों ने मिलकर ये इंडेक्स जो है वो जारी किया है, ये आपको पता होना चाहिए। और ये जो हमारा इंडेक्स है ये हमारी जो ग्रीन हाउस एमिटर कंट्रीज है उनको रैंकिंग देता है। सिंस 2005 ये उनको रैंकिंग प्रोवाइड कर रहा है। ये देख रहे हैं कि हमारी जो ग्रीन हाउस एमिटिंग कंट्रीज हैं वो कितने एफर्ट्स कर रही हैं ग्रीन हाउस गैसेस की इमिशंस को रोकने के लिए, ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए। इस इंडेक्स को हम प्रिपेयर करते हैं by assessing the performance of the countries in 4 categories. चार कैटेगरीज में कंट्रीज की परफॉर्मेंस देखते हैं। रिन्यूएबल एनर्जी कितनी इस्तेमाल कर रही है हमारी कंट्रीज, ग्रीन हाउस गैस की इमिशंस कितनी है, क्लाइमेट को लेकर पॉलिसी क्या है और कैसा एनर्जी यूजेज वो कर रहे हैं। क्या वो ऐसा एनर्जी यूज तो नहीं कर रहे जिससे एनवायरनमेंट को बहुत ज्यादा पॉल्यूशन हो रहा हो। तो अगर हम बात करें इस इंडेक्स में क्या-क्या रैंकिंग दे रखी है हमारी डिफरेंट कंट्रीज को, तो उसके अंदर इंडिया के लिए तो खुशी की बात है। इंडिया के लिए खुशी की बात यह है कि इंडिया लगातार दूसरे साल जो है इसके अंदर टॉप 10 के अंदर आया है। जो 2021 वाली रैंकिंग अभी हाल ही में रिलीज हुई है उसमें 2020 का डाटा कंसीडर किया जाता है और इसको 2020 ईयर के बेसिस पे हम कंसीडर करते हैं। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि इंडिया का जो रैंक है वो 10 निकल कर आया है 2020 में और लास्ट ईयर इंडिया का रैंक था 9। तो इंडिया टॉप 10 में तो आया है बट इंडिया का रैंक जो है वो एक नीचे हो चुका है। चाइना आपका जो है उसको थर्टी थर्ड रैंक यहाँ पे मिला, यानी कि चाइना कुछ ज्यादा खास नहीं कर रहा क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए। और इसके अलावा यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग बात यह है कि पहले तीनों रैंक जो है वो खाली हैं, पहले तीनों रैंक पे कोई कंट्री नहीं आई। क्यों नहीं आई? क्योंकि कोई भी कंट्री अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए, अपने कमिटमेंट्स को अचीव करने के लिए बिल्कुल परफेक्ट मैनर में काम नहीं कर रही। तो टॉप थ्री पोजीशंस जो हैं वो आपकी खाली यहाँ पे रही हैं। स्वीडन जो है वो आपका फोर्थ पोजीशन पे आया, उसके बाद है यूके, डेनमार्क। तो इतना ज्यादा आपको याद करने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो इंडेक्स है इसके अंदर इंडिया टॉप टेन के अंदर आया है और इसके अलावा ये कौन सी इंस्टीट्यूशन वगैरह जो है वो इशू करती है। बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। तो माय डियर फ्रेंड्स, अगर बात करें इंडिया का क्या रिस्पॉन्स रहा है क्लाइमेट चेंज के कॉन्टेक्स्ट में, आप देख सकते हैं कि इस इंडेक्स के अंदर इंडिया को काफी अच्छी रैंकिंग मिली है। तो काफी कुछ इंडिया जो है कर रहा है क्लाइमेट चेंज के कॉन्टेक्स्ट में। और यहाँ पे हमारे लिए ये भी जानना जरूरी है कि क्या रिस्पॉन्सेज इंडिया के हैं क्लाइमेट चेंज को लेकर। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि national action plan on climate change जो है इंडिया ने लॉन्च किया है to address the issues pertaining to climate change. तो national action plan on climate change के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा क्लीन एनर्जी को प्रमोट करने के लिए नेशनल क्लीन एनर्जी फंड जो है उसे लॉन्च किया गया था 2010 के अंदर। और पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट हमारा जो है उसके अंदर भी इंडिया ने अपनी कमिटमेंट्स रखी हैं कि इंडिया ने कहा है कि इन तीन चीजों को मैं अचीव करके दिखाऊंगा। इंडिया ने कहा ग्रीन हाउस गैस एमिशंस जो हमारी हैं उसे मैं 33 से 35% तक कम कर दूंगा बाय 2030। इसके अलावा 40% जो इंडिया के अंदर पावर जनरेट होगी वो नॉन फॉसिल फ्यूल सोर्सेज से जनरेट होगी। और साथ ही इंडिया जो है कार्बन सिंक क्रिएट करेगा। कैसे क्रिएट करेगा? इंडिया जो है फॉरेस्ट कवर को बढ़ाने वाला है, 2.5 टू 3 बिलियन टन्स का फॉरेस्ट कवर जो है इंडिया बढ़ाने वाला है बाय 2030। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। और इसके अलावा सोलर एनर्जी को प्रमोट करने के लिए इंडिया ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है वो भी फाउंड किया, उसका फाउंडिंग मेंबर है, इसका सेक्रेटेरिएट भी इंडिया के अंदर ही है। तो काफी सारे एक्शन इंडिया ने लिए हैं क्लाइमेट चेंज के कॉन्टेक्स्ट में और इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे माय डियर फ्रेंड्स हमारे पास एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आपने सॉल्व करना है और अपने आंसर्स को कमेंट्स के थ्रू हमारे साथ जरूर से शेयर करना है। तो thank you my dear friends, ये था आज का हमारा एक छोटा सा डिस्कशन। उम्मीद करते हैं जो बातें आज आपके साथ डिस्कस करी वो आपको समझ में आई हैं। अगर आपको आज का डिस्कशन पसंद आया तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करना। Thank you friends, bye bye and take care.